मेरे हिसाब से किसान साथियों, अगर किसान को इस बात का पता हो कि 10 बकरियों से किसान को एक साल में कमाई कितनी होगी, 10 बकरियों पर एक साल में टोटल किसान को खर्चा कितना आएगा 10 बकरियों पर, और अगर किसान को इस बारे में पता हो कि बकरियों को हष्ट पुष्ट और मोटी ताजी करने के लिए क्या खिलाना चाहिए, bakri palan कौन सी नस्ल की बकरियों खरीदने से किसान को ज्यादा बेनिफिट होगा और 10 बकरियों पर कितना लोन मिलेगा और बिना जमीन वालों को सरकार से किसानों को bakri palan loan मिलेगा या नहीं, बकरियों को क्या खिलाना चाहिए, इन सभी सवालों के बारे में अगर किसी भी किसान को पता होता है तो वो किसान आसानी से bakri palan की शुरुआत कर सकता है। और किसान साथियों, ये बात मैं हवा में नहीं कर रहा हूं, क्योंकि bakri palan से आप हर महीने की कम से कम 40 से पचास हजार रुपए की कमाई मात्र 10 बकरियों से कर सकते हैं। और इस वीडियो को अगर आपने एक बार देख लिया तो आप bakri palan में इतनी अच्छी मुनाफे वाली कमाई कर सकते हैं। आपको केवल इन सात सवालों के जवाब ढूंढना है और ये सभी सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो आप लगातार इस वीडियो को देखते रहें और फिर आप bakri palan की शुरुआत कीजिए, क्योंकि बेरोजगारी में एकमात्र सहारा है bakri palan. और वो bakri palan business इसलिए आपके लिए फायदेमंद है क्योंकि बेरोजगार किसान है वो जो कृषि के साथ साथ अन्य कोई भी प्रकार का व्यवसाय करना चाहते हैं, जिसमें खेती का काम तो साथ साथ होता रहे और दूसरा काम पशुपालन में bakri palan कर सके, क्योंकि इस bakri palan में आपको ज्यादा खर्चा नहीं करने की आवश्यकता है, केवल मुनाफा ही मुनाफा आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए सभी सवालों को एक एक करके जानते हैं। नंबर वन, पहला सवाल है, दस बकरियों से किसान को एक साल में कमाई कितनी होगी? तो किसान साथियों, अगर आपके पास दस बकरियां हैं तो अगर कमाई की बात करें तो हर साल आपको करीबन करीबन दो लाख पचास हजार रुपए की कमाई हो सकती है। अब मैं आपको कैलकुलेशन निकाल के दिखाता हूं। अगर एक बकरी से आपको एक साल में चार बच्चों को जन्म आसानी से मिल जाते हैं, क्योंकि बकरियां छह महीने में एक बार बच्चों को जन्म देती है और एक बकरी एक बार में दो बच्चों को आसानी से जन्म दे सकती है, क्योंकि कई बार जो आपको आगे जो नस्ल बताने जा रहे हैं हम इस वीडियो में, जो अच्छी नस्ल की बकरियां बताएंगे वो बकरियां कई बार एक बार में तीन तीन चार चार बच्चों को साथ में जन्म देती है। तो मैंने कम से कम आपको दो बकरे आपको आसानी से बच्चे मिल जाते हैं और सालाना एक बकरी पर चार बच्चे मिलते हैं, तो एक साल में दस बकरियों से आपको चालीस बच्चों को आपको मिले हैं। और एक बकरे की कीमत अगर बाजार में देखें तो करीबन करीबन छह से सात हजार रुपए मार्केट में बिकते हैं। और अब आपके पास चालीस बकरे हैं तो चालीस को छह हजार से मल्टीपल करते हैं तो दो लाख चालीस हजार रुपए होते हैं। यानी दस बकरियों से एक साल में आपको कमाई करीबन ढाई लाख रुपए हो जाती है। और अब अगला सवाल ये रहता है कि दस बकरियों पर एक साल का टोटल खर्चा कितना होगा। तो किसान साथियों, अगर दस बकरियों पर एक साल के खर्चे की बात करें तो करीबन तीस से चालीस हजार रुपये औसतन खर्चा होता है, क्योंकि बकरियों को हरा चारा और सूखा चारा और कुछ दाल, गेहूं, बाजरा जैसी आपको विटामिन वाली दाल उपलब्ध करवानी भी पड़ती है। और इन सभी का खर्चा की बात करें तो 10 बकरियों पर आपको केवल 30 से चालीस हजार रुपए खर्चे होते हैं, बाकी के दो लाख दस हजार रुपए आपकी जेब में कमाई के होते हैं। ये मैंने केवल 10 बकरियों का खर्चा निकाल कर बताया है, टोटल प्रॉफिट बताया है। अब अगला सवाल ये रहता है कि 10 बकरियों को हष्ट पुष्ट और मोटी ताजी बनाने के लिए क्या खिलाना चाहिए। तो किसान साथियों, अगर बकरियों को मोटा ताजा और आपको हष्ट पुष्ट बनाए रखना है तो आपको हरा चारा, दाल, बाजरा और गेहूं, चूरी, खल आदि को आप लगातार बकरियों को सुबह शाम खिलाएंगे तो इनसे बकरियां वास्तव में हष्ट पुष्ट और ताजी मोटी रहेगी और इनसे आपको मुनाफा ज्यादा होगा। बकरियां जब हष्ट पुष्ट होगी तो इनसे दूध आपको अच्छी तरह मिलेगा। आपके जो बकरियों के जो बच्चे हैं वो भी हष्ट पुष्ट होंगे, मोटे ताजे होंगे। तो इसलिए आप हरा चारा, दाल, बाजरा और गेहूं, चूरी जैसे प्रोडक्ट हैं वो आपको खिलाने में आपको खिलाना चाहिए। और अब अगला सवाल रहता है कि आपको बकरी पालन में कौन सी नस्ल की बकरियां खरीदनी चाहिए जिससे किसान को ज्यादा मुनाफा हो। तो जो किसान बकरी पालन की शुरुआत करना चाहता है तो उस किसान को जमुनापरी, सिरोही, तोतापरी और बीठल नस्ल की बकरियां आपके आपको बकरी पालन में खरीदना चाहिए, क्योंकि जमुनापरी और सिरोही नस्ल की बकरियां हैं वो काफी मोटी ताजी होती है और वे साल में दो बार बच्चों को भी जन्म देती है और भारी वजन वाली होती है। और दूध के हिसाब से देखें तो तोतापरी और बीठल नस्ल की बकरियां हैं वो दूध में उत्पादन में काफी ज्यादा उत्पादन देती है, क्योंकि ये बकरियां एक टाइम का करीबन करीबन आपको दो से ढाई लीटर दूध देती है और सुबह शाम दोनों टाइम का मिलाएं तो हम पांच से छह लीटर दूध आपको आसानी से उपलब्ध हो जाता है। तो अगर आप साथ में डेयरी पालन में भी बकरी पालन का दूध आप इस्तेमाल करते हैं तो भी आपको ज्यादा मुनाफा होगा, साथ में आपको अच्छे नस्ल के बकरे भी मिल जाते हैं, तो इनसे डबल कमाई होती है। इसलिए आप अगर कोई भी प्रकार का बकरी पालन शुरू करना चाहते हैं तो जमुनापरी, सिरोही और तोतापुरी और बीटल नस्ल की बकरियां से आप अपने बकरी पालन की शुरुआत कीजिए। अब अगला सवाल पांचवा ये है कि 10 बकरियों पर लोन कितना मिलेगा। तो भारत सरकार द्वारा जो पीएम ईजीपी और nlm scheme चलाई जा रही है, यहाँ पर किसान 10 बकरियों पर एक लाख साठ हजार रुपए का लोन बिना गारंटी और बिना किसी प्रकार का ब्याज दिए हुए आप लोन ले सकते हैं। इसमें आपको लोन तो दिया जाएगा लेकिन इसमें आपको किस्तें जमा नहीं करवानी है, आपको धीरे धीरे पैसा, धीरे धीरे आपको पैसा बिना ब्याज पर आपको जमा करवाना होता है। तो इससे सस्ता लोन स्कीम क्या हो सकता है? दस बकरियों पर आपको एक लाख साठ हजार रुपए का लोन मिल जाता है। अब अगला सवाल यह रहता है कि क्या हमारे पास जमीन नहीं है फिर भी हमें बकरी पालन के लिए लोन मिलेगा या नहीं? तो किसान साथियों, आपके पास जमीन होना कोई जरूरी नहीं है। अगर आपके पास एक बीघा भी जमीन नहीं है यानी आपके पास एक भी हेक्टेयर या बीघा जमीन नहीं है, फिर भी आप bakri palan की शुरुआत कर सकते हैं। आपको bakri palan के लिए लोन भी सरकार से मिल जाता है। इसके लिए क्या करना होगा, आपको अपने पड़ोस में जो भी आपका किसान है वहां से आपको अपने किराए पर जमीन लेनी होगी। वो आपको रेंट पर जमीन मिल जाती है और वो किराया आपको अगले दो साल के लिए लगातार किसान को देना पड़ता है, तब जाकर आपको bakri palan के लिए सरकार से आपको सरकारी लोन मिलता है। लोन आप चाहे कितना भी ले सकते हैं, कम से कम आपको एक लाख साठ हजार रुपये दिया जाएगा। इसके लिए किसान के पास दस बकरी और एक बकरा होना जरूरी है, क्योंकि एक यूनिट में सरकार की ओर से एक लाख साठ हजार रुपए का लोन दिया जाता है। अब अगला सवाल ये रहता है कि बकरियों को क्या खिलाना चाहिए जिससे बकरियां हष्ट पुष्ट रहेगी, मोटी ताजी रहेगी। किसान को समय पर क्या खिलाना चाहिए? तो सुबह शाम किसान को अगर बकरियों को खिलाना है तो सूखा चारा सुबह शाम देना चाहिए। दोपहर में आपको गेहूं, दाल और चूरी आपको बकरियों को ढाई सौ ग्राम सुबह शाम न देकर दोपहर में आपको खिलाना चाहिए। और जो आप बकरियों को पानी पिलाते हैं वो बकरियों को तीन बार पानी पिलाना है। उस पानी में आपको सेंधा नमक या फिर आपको साधारण नमक मिलाकर देना होगा, जिससे बकरियों का डाइजेशन सिस्टम मजबूत रहेगा। जो भी खाया पिया है वो समय पर पचता रहेगा, जिससे बकरियां हष्ट पुष्ट और मोटी ताजी रहेगी। आप इन सात सवाल है ये इन सभी को विस्तार से अगर समझ लिया है, अब आप अगर bakri palan की शुरुआत करेंगे तो आपको मुनाफा ज्यादा होगा। अब अगर आपको bakri palan से संबंधित कोई अन्य प्रकार के सवाल भी आपके दिमाग में चल रहे हैं तो कम-, किसान साथियों आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। और bakri palan का बिजनेस अभी राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड जैसे राज्यों में सरकार पूर्ण सहयोग के साथ किसानों को सहायता दे रही है। आप अगर लोन लेना चाहते हैं तो बिना गारंटी और कम ब्याज पर सरकार से आप लोन ले सकते हैं। bakri palan business आ-, आज के समय में काफी इंपॉर्टेंट है और खासकर जो कृषि के साथ साथ किसान नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो वो bakri palan को विशेष तौर पर शुरुआत कीजिए। इससे ज्यादा मुनाफा होगा, कमाई अच्छी होगी। कम लागत पर ज्यादा मुनाफे वाला बिजनेस एकमात्र bakri palan है। कैसी लगी ये जानकारी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और ऐसी लेटेस्ट नई जानकारी के साथ किसान साथियों फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।